Hello everyone मैं अंजली अंजली कुकिंग ब्यूटी से तो आज मैं बताने वाली हूं बहुत ही टेस्टी ब्रेक्फास्ट। और वह बहुत हेल्दी भी है तो चलिए स्टार्ट करते हैं हैं, तो ये मैं सबसे पहले लियू. गेहूं का आटा तो यह कहसे रहा है इसलिए बहुत हेल्दी है तो इसमें गेहूं का आटा है और इदर मैं लियों एक कफ लिए में दूद थो थोड़ा सा कुनकूना दूद लेना है और यह मैं थोड़ा सा लिए पानी और इधर में ली Essam आप इसकी जगे हरी मिर्च भी ले सकते हो और ये मैं थोड़ा सा नमक लिए हूँ और ये मैं लिए हूँ चीज तो ये अंडा है एक अंडा मैं लिए हूँ और ये मैं लिए हूँ धनिया तो उसे मैं अच्छे से कट कर ली थी तो धनिया है और मैं इधर एक अंडा ले रही ह और यह चीज को भी हम इसमें मिला देंगे तोड़के थोड़ा सा या तो आप गिस के भी डाल सकते हो तो यह हम डाल देंगे इसको और इसमें हम अंडे को भी फोड़के डाल देंगे तो इसमें फ्रेंड्स देखें क्या गेहूं का भी आटा है और इसमें अंड़ा भी है तो इसलिए ये बहुत हेल्दी नास्ता है तो इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे तो इसमें मैं पानी भी एट कर रही हूं तो पानी एड़ करेंगे और इसका जैसा पर चीला बनाते हैं वैसा हमें एक पेस्ट बनाना है इसका तो एक गुठलिया नहीं रहनी चाहिए तो हमें वैसा एक बनाना है पेस्ट तो यह देखिए हो गया है अच्छा बन गया है अब हम इधर पैन चढ़ाएंगे तो pan में हम one tablespoon में oil डाली हूँ ऐसे अच्छे से फैला देंगे पूरे pan पे उसके बाद अब ये गरम हो गया है तो इसमें मैं डाल दूँगी जो paste हमारा है गोल है उसको मैं डाल दूँगी तीन से चार tablespoon डाल दूँगी और इसे फैला दूँगी अच्छे से तो इधर हमें ज्यादा मोटा या ज्यादा पतला नहीं करना है इसे हम ढख दियें जिसे क्या होगा जल्दी भी हो जाएगा और अच्छा भी तो यह देखिए कितना सुन्दर कलर आया है गोल्डन कलर पे और इसे हम ढख के अच्छे से पकाएंगे दोनों साइट से तो यह देखिए हो गया है थोड़ा सा और इसे हम पकाएंगे तो यह देखिए अब दूसरे भी बना रही हूं तो दूसरे को भी ऐसे हम पूरे पैन में अच्छे से ऐसा फैला देंगे तो ये देखिए अब इसको भी हम ढग देंगे और इसे भी पकने देंगे तो ये देखिए पक गया अच्छे से अब इसे हम क्या निकाल के रोल करके रख देंगे जिसे बहुत सुन्दर देखिए तो friends आप भी बनाओ बहुत टेस्टी लगता है तो okay friends बाई टेक कियर